मैं जो है पूजा वगैरह कर ली और आज जो है ना मतलब sawan ka pahala somvar था, तो सुंदरकांड का पाठ की <laughs> आवाज़ जो है बदल गई है, पढ़ते पढ़ते <laughs> फंस गया है गला। सब होखे हुनर में रारू चाही सुनर आ
कहो मिली कि ना?
मिली चाहे ना मिली। तो दादी जो है हमारे पास में बैठी हुई है, हम लोग बातचीत कर रहे हैं। और बताइए आप लोग। तो जय हिंद दोस्तों, मैं नीतू राय ठाकुर स्वागत करती हूँ आप सबका अपने YouTube channel Fauji wife hard life में। कैसे हैं दोस्तों? I think आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे और आप सब लोगों की कृपा से मैं भी एकदम अच्छी हूँ। और चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं आज एक नए ब्लॉग की। सो कंटिन्यू आप लोग ब्लॉग में बने रहिएगा और जो लोग भी नए होंगे वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा एंड बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कीजिएगा ताकि हमारा नोटिफिकेशन आप तक जाता रहे और आप हमारी सारी वीडियोस देखते रहे। ओके दोस्तों, तो चलिए फिर शुरुआत करते हैं आज एक नए ब्लॉग की। तो अभी जो है हम लोग बैठे हैं, दादी हम दोनों लोग जो है बातचीत कर रहे थे। मैंने सोचा चलो ब्लॉग भी शूट कर लेते हैं। अभी पता है आप सबको, मैं रील्स जो है इंस्टाग्राम पे रील्स बना रही थी, तो उसमें जो है
कर कहलू ना कि जुटने निकाल दो कुर्सी करी है
ना खाना पीना बनावे फिर लेके इनका के चल गए देवे खातिर खाए पिए खातिर। अच्छा अभी आओ तनी तो कह देता नहीं
ना हो कुर्सी उमे के काट के दे सकुआ हो।
ला के देखिए बेल्ट मेरे ऊपर फेंक दिए, इतना भारी हो मेरे हड्डी पे लग गया पैर पे। और क्या कह रहे हैं, हम सोचे कि बेल्ट ना टूटे, हर समय बस मेरा मजाक उड़ाना। रहने दीजिए। ओ मेरे रब्बा।
कहिया जाता रहो
जा तनी एकरा के सेवा दी अरे तो आता ना बैग बढ़िया ना पहले तारा का 10,000 के बैग के अंदर दर क्वालिटी है बैग के।
कहीं के धइल बेगवा हमारे बेडावा पे ध दिया ना।
देखो ये चूहा काट दे लगा
हाँ नीचे में ध दी, देख रहे हैं ना, कहीं का रखा हुआ बैग ला के मेरे बेड पे रख दिए।
काट दो सिया दो कहाँ सियाई
भाई हम इन सब चीजों का बहुत ध्यान रखते हैं।
कहो।
एक रील्स इस पे भी बना ले क्या,
क्या
टोपी टापा पे पहन के।
और इतने के ड्रेस पहन के
तो आप लोग देख लीजिए इनका लुक। इधर आइए,
जो
हम
तिल बेदाम मांग के बा।
नतिन पतोह और दादी सासू माँ एक साथ बैठे हुए हैं।
का हो ना बोलू तिल कही
हाँ हाँ, कहिए जाइए, बताओ तो बाणे।
तिल या बेदाम भूज के बांध दो।
हाँ, तो मैं बात कर रही थी कि मतलब मैं रील्स बना रही थी तो उस पर बहुत सारे जो है इफ़ेक्ट होते हैं, ब्यूटी इफ़ेक्ट, क्या बोलते हैं उसको, अभी नाम नहीं याद आ रहा है।
हाँ जाते हैं तो मुजफ्फरपुर से लगा लेते हैं। हाँ हाँ 1005 में आएगा। तो दो फोन पे करो, काम बनो कल जाके बनवा रहा है।
आपके पे कर, केकरा पे करी फोन पे,
चेंज पैसा नहीं थे।
शशि पे कर दी। हाँ, बैग को जो है खुद से बनाने में एकदम परेशान है। हम बोल रहे हैं लेते जाइए वहाँ बन जाएगा, मतलब बैग बनाने वाले होते नहीं है उन लोगों के पास लेते जाइए बन जाएगा, लेकिन खुद से ही बनाने में लगे हुए हैं कब से, एकदम परेशान है। जाते जाते टाइम एकदम गुस्से में बोल रहे हैं, मिस जाने वाले हैं ना, तो पता नहीं मैंने क्या कहा। नेम प्लेट खुद अपना रखे हुए थे, मुझसे बोल रहे हैं कि तुम रख के गंदा कर रही हो, तो मैंने कहा मैं नहीं रखी हूँ, तो कह रहे हैं। और हाँ, आप लोग ना जल्दी से इंस्टाग्राम पे जाइए और मुझको फॉलो कीजिए, जल्दी जल्दी जल्दी। और वैसे इंस्टाग्राम पे ज़्यादा रील्स नहीं बनाते हैं, लेकिन कभी-कभी बना लेते हैं, मन कर किसी दिन अगर मन कर देता तो एक साथ 2-3। और आज पता है, हाँ मैं बोल रही थी ना कि जैसे उसमें क्या होता है इंस्टाग्राम में ज़्यादातर मतलब फ़िल्टर बहुत होते हैं, बहुत फ़िल्टर होता है। तो अगर फ़िल्टर नहीं लगा रहे थे तो भी नहीं अच्छा लग रहा था, फ़िल्टर लगा दे रहे थे तो भी नहीं अच्छा लग रहा था, मतलब बहुत ज़्यादा फ़िल्टर हो जाता है तो नहीं अच्छा लगता है। और दोस्तों आप लोगों से एक बात और करनी है, एक्चुअली मैं सोच रही हूँ, मैं क्या ये सोच रहे हैं कि अपना एक अलग चैनल बनाएंगे, ओके। तो उसमें मतलब देखिए जब ये नहीं रहते हैं अधिकांश तो ये साथ में रहते नहीं हैं, तो इनको आप लोग नहीं देख पाते हो। तो अगर इनको आप लोग कंटिन्यू चाहते हो कि देखते रहो तो इनका भी एक चैनल बनाएंगे हम, मतलब हम दोनों, और उस पे जो है ज़्यादातर मतलब यही रहेंगे, मैं नहीं रहूँगी। फिर मैं भी रहूँगी <laughs> Channel हम दोनों का है तो हम दोनों रहेंगे, लेकिन मतलब ज़्यादातर उसको यूज यही करेंगे। ओके, मतलब उस चैनल पे आप लोग, जैसे मेरे चैनल पे इनको नहीं देख पाते हो, लेकिन उस चैनल पे आप लोग उनको हमेशा देख सकते हो। तो आप लोग जो है ना उसका नाम बताइएगा कि मैं क्या रखूँ उस चैनल का नाम। ओके, कंफर्म बताइएगा आप लोग, नाम पक्का बताइएगा सोच के, आप लोग कुछ भी नहीं बताते हो। जैसे कि मेरा नाम है नीतू और इनका नाम है नीरज, और आप लोग सोच लीजिएगा कि मतलब क्या नाम रखे। ओके, मैंने अपना नाम और इनका नाम भी बता दिया कि आप लोगों को अगर ऐसा कुछ मतलब लगेगा तो इसमें से भी बता सकते हैं, बताइएगा, ठीक है, कंफर्म। और क्या कहूँ, और कुछ नहीं। <laughs> अभी हंस रहे हैं, लेकिन 2 दिन बाद बहुत बुरा लगता है जब ये जाते हैं, तो फिर धीरे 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 आदत पड़ जाती है। और आज एक दिल की बात बता दे रही हूँ, ये भी बाद में ब्लॉग देखेंगे तो सुनेंगे तो इनको भी अच्छा लगेगा। मतलब सच में बहुत अच्छे इंसान जो है वो मेरे ज़िंदगी में मुझे मिले हुए हैं, बहुत अच्छे। कभी कभी तो देखिए सबकी मतलब थोड़ी सी नोक झोंक लड़ाई झगड़ा होता रहता है, बट फिर भी बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, मतलब बहुत अच्छे। और एक फौजी का वाइफ होना वैसे भी अपने आप में बहुत प्राउड फील होता है। तो मेरे रब्बा तेरा शुक्रिया। <laughs> गाना मुझे बिल्कुल गाने नहीं आता है। और पता है मतलब आज जो है सुबह <laughs> आज सुबह मैंने सुंदरकांड किया था, क्या बताएं, मतलब तब मैं इनके ऊपर गुस्सा हो गई थी। मैं जो है ना अकेले पूरा सुंदरकांड कर रही थी, मतलब पूरा जैसे गा कर नहीं होता है वैसे, तो वैसे मैं अकेले में इंसान थक जाता है। तो मैं इनको बोली ना कि आपको समझ में नहीं आ रहा था कि चलो भाई एक बार मतलब साथ निभा दे, हम भी जो है साथ में आ जाए ताकि मतलब उसको ज़्यादा दिक्कत नहीं होगा। क्या होता है गला बैठ जाता है। उतनी टाइम तो मेरी आवाज़ ही एकदम चेंज हो गई थी। तो मुझे जो है पूजा वगैरह करने में मतलब बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, बहुत मन लगता है मेरा, और करना भी चाहिए। और आप लोगों से यही कहें, अपने घर में जो आपके बच्चे हों, मतलब ऐसा संस्कार अपने घर में बना के रखिए कि आने वाली जो हमारी पीढ़ी हो ना, वो संस्कारों से एकदम भरी हो, अपनी संस्कृति को जानती हो। देखिए अपनी संस्कृति जो है ना, हम लोग अधिकांश जो है जो वेस्टर्न देश हैं उधर की तरफ हम लोग बहुत तेज़ी से भाग रहे हैं और वो लोग जो है ना हमारी तरफ आकर्षित हो रहे हैं। तो ज़रा सोचिए कि क्यों वो लोग हमारी तरफ आकर्षित हो रहे हैं। बहुत सारे मैं ऐसे चैनल है जिसको देखती हूँ, मतलब जो लोग दिखा ऐसे लोगों से जुड़े हुए हैं, जो उधर के फॉरेन वाले जो लोग हैं वो बहुत ज़्यादा हम लोगों की संस्कृति से एकदम मतलब दिल से लगे हुए हैं। और वो लोग खुद बोलते हैं कि बताइए मतलब हम लोग भारत की संस्कृति को पहचान लिए हैं, लेकिन भारत के लोग ही हैं जो पहचान नहीं रहे हैं और हमारी मतलब हम लोगों की तरफ जो है पीछे की ओर जा रहे हैं। तो थोड़ा सा इन सब चीज़ों पे ध्यान देना चाहिए। अपनी संस्कृति जो है ना वो बहुत प्यारी वाली है। <laughs> तो अब हम चल रहे हैं किचन में काम वाम करने। तेरा शुक्रिया ओ मेरे रब्बा, हम तो हो गए हैं तुम्हारे सनम, और क्या बताऊं और क्या नहीं। तो हम किचन में आते हैं और हमारी नौटंकियाँ स्टार्ट ना हो, ऐसा हो ही नहीं सकता है। चलिए थोड़ा बहुत काम कर लेते हैं, फिर आप लोगों से मिलते हैं। पता है इसमें दूध था पहले से, मैं इसी में पानी डाल के सीधे डायरेक्ट <laughs> जो है पानी डाल के धुलने जा रही थी इसको, कहिए कि देख लिया मैंने, थोड़ा सा है। और देखिए भी मतलब काम करते करते एक बात ध्यान में आ गया कि हमें जो है मतलब हमारे धर्म में अधिकांश, मैं अपनी धर्म की बात करूं, सनातन धर्म मीन्स हिंदुओं का धर्म, तो इसमें क्या होता है ना कि हमारा किचन जो है काफ़ी साफ सुथरा रखना होता है, साफ सफाई का काफ़ी ख्याल रखना होता है, क्योंकि हम जो है ये कहते हैं कि इसमें अन्नपूर्णा देवी का वास होता है, मतलब सभी देवी देवताओं का वास होता है। और हमारे यहाँ मतलब इन सब चीज़ों का बहुत ख्याल रखा जाता है कि हमारा किचन साफ सुथरा रहना चाहिए, क्योंकि हमेशा इसमें भगवान जो है उपस्थित रहते हैं। देखिए हम जूठा रखेंगे तो ऐसा नहीं है कि भगवान जो है बोलेंगे खाएंगे नहीं, पिएंगे नहीं, ये नहीं करेंगे, वो नहीं करेंगे, वो तो बस आपकी मतलब प्रेम के भूखे होते हैं। लेकिन हमारे लिए तो ईश्वर जो है वो सर्वोपरि हैं, तो हमारा फर्ज बनता है कि हम अपना साफ सफाई का खास ध्यान रखें। मेरी मम्मी एक बात कहा करती थी कि मतलब हम लोग जो है सुंदर कर्म से ही आगे बढ़ते हैं। मतलब हम अपने धर्म की वो बात करती थी कि हमारा जो धर्म है वो सुंदर कर्म से ही आगे बढ़ता है। जिसकी नीयत अच्छी होती है, कर्म अच्छे होते हैं, वही आगे बढ़ता है। ये मेरी मम्मी बोला करती थी। तो मतलब मैं भी जो है ना किचन में इन सब चीज़ों का काफ़ी खास ख्याल रखती हूँ और साफ़ सफाई रखना इसमें तो मतलब अच्छा ही है बहुत। मतलब इसका अगर आप वैज्ञानिक तर्क भी निकालेंगे तो उसके हिसाब से भी अच्छा होता है, तो रखना चाहिए साफ़ सफाई मेरे हिसाब से। <laughs> ज्ञान की बातें आज बहुत हो गई। ये बन रही है हमारी चाय और ये है दूध, और दूध का ये बर्तन इसलिए है कि ये चूल्हे पर रखा जाता है। और चलिए दोस्तों, आज के ब्लॉग को कहते हैं यहीं पे टाटा बाबा है। तब तक के लिए आप सब रखिएगा अपना बहुत अच्छे से ख्याल। मीन्स हम मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, और तब तक के लिए आप रखिएगा अपना बहुत अच्छे से ख्याल, अपनी फैमिली का ख्याल रखिएगा, प्लस हमारे चैनल का भी उतने ही अच्छे से ख्याल रखिएगा। और जो लोग भी नए होंगे वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा एंड बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कीजिएगा ताकि हमारा नोटिफिकेशन आप तक जाता रहे और आप हमारी सारी वीडियोस देखते रहें। ओके दोस्तों, तो चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट ब्लॉग में, और तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।
हाँ सीमित है।
ये इसको दिए थे ना, इसमें भी मतलब थोड़ा सा ठीक करवाना था। जो हम लोगों का बोलते हैं कली बोलते हैं, नीचे लगा रहता है, वो इसमें नहीं लगा हुआ था, तो उसकी वजह से इस <laughs> वहाँ से फट जा रहा था। तो इसको दिए हुए थे तो वो तो हो गया, लेकिन ये अपना बैग लेके गए थे बनवाने के लिए, ये नहीं बन पाया। पानी पी लीजिए बाबू, नहीं बन पाया ये। वहाँ पे बताइए चूहे काट दिए हैं इसको। <laughs> लीजिए। अच्छा, सबके घर में ना एक एक प्रॉब्लम लगी रहती है। अब जो है प्लग खराब हुआ है, अब उसको बनाएंगे।
लपिया।
पी लीजिए। कूलर वाला जो प्लग है वो बार बार ख़राब हो जाता है, तो मैंने बोला था आज एक नया लेते आइए, लगा दिया जाएगा उसको। खाने में भरवा बना रहे हैं करेले का और परवल का, ठीक है ना।
हम बाबू निकलो।